हलो दोस्तों आज मैं आपके साथ आपके घर के छोटे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी शेयर करने जा रही हूं और यह जितनी ज़्यादा टेस्टी है उतनी ज़्यादा हेल्दी भी है और इस रेसिपी खो आप 10 महिने से लेकर तीन साल तक के बच् जरू करते हैं इस हेल्दी और टेस्टी रसिपी को बनाने के लिए मैंने याँ पर है पकावा आम लिया है यह देखें और मैंने इसे पानी से अच्छे से वाश कर लिया है तो सबसे पहले हम इसका छिलका उतार देंगे और बेबी फूट रेसिपी बनाने के लिए हमें तो यह देखे दोस्तों आम का छिनका मैंने हटा लिया है और हमें केवल इतने ही टुकड़े की जरूरत है और अभी से हम काट लेंगे छोटे-छोटे पीसेज में दोस्तों वीडियो के बीच में आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो आप इसे लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो यह देखिए आम को मैंने छोटे-छोटे पीसेज में काट लिया है और अब इसकी हम प्यूरी बना लेंगे तो आम की प्यूरी बनाने के लिए मैंने यह ग्राइंडिंग जार ले लिया है इसमें हम आम के पीसेज को डाल देंगे और अब इसमें हम डाल देंगे दो से तीन छोटे चमबच पानी जिससे यह आसानी से ग्राइंड हो जाएगा और अब हम जार का ठकन लगा देंगे और इसे बारिक ग्राइंड कर लेंगे तो आम के प्यूरी बनकर तयार हो चुके हैं यह देखिए एक दम स्मूथ प्यूरी बनकर तयार हुई है और अब इसे हम अलग बावल में निकाल लेंगे तो यह हमारी आम के प्यूरी बनकर तयार है और अब हम इसका बेबी फूट बनाएंगे और इसके लिए ग्यास पर मैंने इस्टिल की कड़ाई रख दी है इसमें हम डाल देंगे आदे चोटी चमज घी और इसे मेल्ट होने देंगे तो ये देखे दोस्तों घी मेल्ट हो चुका है और अब हम यहाँ पर ले रहे हैं दो चोटे चमज सूजी तो इसमें आप बारिक वाली या मोटी वाली किसी भी तरीकी सूजी का इस्तमाल कर सकते हैं डाल देंगे इसे कड़ाई में और इसे लगातार चलाते में हम भून लेंगे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर इसका कलर लाइट ब्राउन होने तक तो सूजी को मैंने भून लिया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है बहुत इच्छे खुश्बू आ रही है इसमें से तो इसे समय पर हम इसमें डाल देंगे आधा ग्लास के लगभग पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे बिल्कुल लंप स्प्री होने तक और इसे एक से दो मिनेट के लिए पकने देंगे तो लगभग दो मिनेट हो चुके हैं सूजी को पकाते हुए यह हलके हलकी फूल गई है इसे समय पर हम इसमें एड कर देंगे आधा छोटी चमच तरीका आप मेरे पिछले वीडियो में जाकर देख सकते हैं मिला लेंगे सबी चीजों को अच्छे से और इसे 30 सेकंड के लिए और पकने देंगे तो सूजी को मैंने या पर हलका सा और पका लिया है और इसे समय पर हम इसमें मिला देंगे आम की प्यूरी तो आम की प्यूर तो यह देखिए दोस्तों आम की प्यूरी अच्छे से मिक्स हो चुकी है सूजी के साथ में और हमारा है टेस्टी बेबी फूड बनकर तयार हो चुका है और यकिन वाने दोस्तों ये फूड आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है तो बस अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे हलका ठंडा होने के बाद आप इसे अपने बच्चों को खिला सकते हैं और ये लीजिए बनकर तयार है हमारा सूपर हैल्दी टेस्टी बेबी फूड और इसे हमने आम के साथ में बनाया है तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है और इस रेसिपी को आप सब्ता में तीन दिन बनाकर अपने बच्चों को खिला सकते हैं तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी कमेंट करके जरूर बताईएगा रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए इसी के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिए जिससे की मेरे आने वाले वीडियो की लेटिस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंस सके तो अभी गर्मियों के मौसम में इस रेसिपी को बना कर आप जरूर ट्राइए केजिएगा यह आपके बच्चों को बहुत ज़्यदा पसंद आएगी साथ ही दोस्तों आप हमें फेस्बुक और इंस्ट टेस्टी बेबी फूड रेसिपी के साथ में तब तक के लिए बाए